नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आज मैं एक और टॉपिक लेकर आया हूँ जिसका नाम है पीपीआई। क्या नाम है? पीपीआई। क्या अर्थ हो सकता है मेरे प्यारे मित्रों? पीपीआई का अर्थ है Pulse polio imunization. पी का मतलब मेरे प्यारे दोस्तों पल्स, दूसरा पी का अर्थ पोलियो, आई का अर्थ क्या होता है? इम्यूनाइजेशन। सीधी सी अर्थ इसका Pulse polio imunization. आपको पता ही होगा मेरे प्यारे मित्रों, ये हमारे हर जनवरी फरवरी में Pulse polio programme चलाया जाता है। ये जीरो से पाँच वर्ष के बच्चों में ओरल माध्यम मतलब दो बूंद का जीवन, मतलब दो बूंद बच्चों को ये पिलाई जाती है। कितनी बूंद मेरे प्यारे मित्रों? दो बूंद बच्चों को पिलाई जाती है। ये जीरो से पाँच वर्ष के बच्चों को में पिलाई जाती हैं। PPI, PPI pulse polio immunisation के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं। तो इसकी प्रारंभ कब हुआ था? 1988 में। तो डब्ल्यू एच ओ के अनुसार इसका डिस्कशन किया था। कब? प्रारंभ 1988 से डब्ल्यू एच ओ के अनुसार इसका क्या किया था डिस्कशन, लेकिन प्रारंभ कब हुआ? उन्नीस सौ पचानवे में PPI polio pulse polio vaccine immunisation start किया गया। अब Pulse polio imunization polio का लास्ट केस कब मिला था? तीन वर्ष के बाद तेरह जनवरी 2011 को लास्ट केस मिला था। हम पोलियो कौन से रूट के द्वारा पिलाते हैं? तो हम पोलियो ओरल मतलब मुंह के द्वारा पिला जाते हैं। और बालक वर्ष मतलब कितने वर्ष में वर्ष तक इसको पिला सकते हैं? तो जीरो से पाँच वर्ष तक पिला सकते हैं। और अगर हम पोलियो को अगर हम पिलाते हैं तो कोई भी बालक बालिका इस ना तो लंगड़ा होगा, ना ही किसी प्रकार की बीमारी इसमें कंट्रोल हो सकती हैं। इसलिए ये बहुत लंगवा लंगवा को रोकता है और इम्यूनिटी पावर इसमें बढ़ाता है। इस प्रकार हम पीपीए के बारे में हम आज हमने डिस्कशन किया। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एवं सब्सक्राइब कीजिए और मुझे आगे नेक्स्ट वीडियो के लिए कमेंट कीजिए। जय हिंद, जय भारत।